नमस्कार दोस्तों लियान के बाते यूट्यूब चैनल में मैं आपका स्वागत करता हूं आज मैं आपको बताऊंगा लो ब्लेट प्रेसर का उपचार इस भागते जिंदगी में हर कोई किसी ने किसी तनाव में जरूर है जैसे कि किसी को ब्लेट प्रेसर हो जाता है तो किसी को लो ब्लेट प्रेसर लो ब्लेट प्रेसर के भी बहुत सारे जिम्टन्स है जैसे चक्कर आना आखों के शामने अंधेरा चाना आपको के शामने अंधेरा हो जाना, थोरी देरी के लिए बेहोस हो जाना, आदी ये सारे लक्चन है, आपको भी अगर ऐसी समस्या है तो अपना ही ये असान टिप्स जो मैं आपको बताने जा रहा हूँ, जिससे आप असानी से, लो ब्लड प्रिशर से बच सकेंगे, नमक को पानी में घोल बना कर पी ले, चक्कर जैसा नमब हो तो आप जहां कहीं भी हो, वहां बैट जाए या सो जाए, अपने मुठियों को बार बार खोले और बंद करते रहे, अपने पैरों को हिलाते रहे, और भी घरे लूप शार अपना सकते हैं, जो कि मैं आपको बताने जा रहा हूं, नमबर वन, घर में किसमिस तो मुझूद ही होगा, उसको रात में किसी कांच के वर्तन में भीगो कर रख दे, और सुबह खा ले, हो सके तो किसमिस के साथ देशी चना को भी भीगो दे, सुबह दोनों को अच्छे से चवा चवा कर खाए, दूसरा, छाच, छ भूना हुआ जीरा और हिंग मिला कर पीने से, अपका ब्लड प्रेसर हमेशा नॉर्मल बना रहेगा, तीसरा, दालचीनी के पाउडर को हमेशा गर्म पानी के साथ लेने से, वे अपका ब्लड प्रेसर कभी लो नहीं रहेगा, चौधा, लो ब्लड प्रेसर में अक्सर चक्करानी की समस्या रहती है, ऐसे में आप आवले के रस में सहथ को मिला कर खाने से, आपको बहुत जल्दी रहत मिलेगी, पाजवा, अद्रक को आप काट ले और फिर उसमें निम्बू का रस और नमक मिला कर रख ले, अब इसे रोज खाना खाने से पहले थोड़ा खाते रहे, ब्लड प्रेसर आपका लो नहीं होगा, चट्ठा, टमाटर के रस में थोरी काली मिर्च और नमक डाल कर पी ले, लो ब्लड प्रेसर होने पर इससे आपको औरहात बहुत जल्द मिलेगा, चुकंदर भी आपके ब्लड प्रेसर को नियंतरित करने में अहम भूमिका निभाता है, कोसिस करें कि आप चुकंदर का जूस बना कर पीए, अठवा, अगर आप ठंडे पानी से नहते हैं, तो यह आपके ब्लड प्रेसर के लिए सही नहीं रहेगा, इसलिए कोसिस करें कि आप गुनगुने पानी से नहाएं, नौवा, खाली पेट एक दो चम्मच पानी में तूलसी का रस मिला कर पीएं, आपको आराम मिलेगा, इससे पीने के एक घंटे बाद तक कुछ भी नखाएं, दाश्वा, घरेली उप्चार जो मैं आपको बताना चाहूंगा, वो है खाने पीने का सही ख्याल रखना चाहिए, साथ ही बयाम करने से बिलड प्रेसर के कोई समस्या नहीं रहेगी, ध्यान रहे, अधिक नमक और अधिक चीनी आपकी सेहत को नुक्सान पहुंचा सकता है, तो ये था दोस्तो लोग ब्रेड पेसर से बचेने के घरेली उप्चार और नुसके, दोस्तो इस चैनल के मध्यम से मैं आपको आप लोगों को बिमारियों और उसके घरेली उप्चार के बारे में बताता हूं, इसके अलाव और भी तरह तरह के महत्पून जनकारियां अब तक पहुंचाने ही गोशिश करता हूं, दोस्तो अगर अभी तक आपने हमार इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, तो आज ही सब्सक्राइब करें, ताकि आपको सारे जनकारियां मिलती रहे, भन्यवाद